नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं BIKASH GADGETS। आज इस वीडियो में NUMERIC का एक UPS UNBOXING करके दिखाऊंगा, इसके साथ इसका डिटेल्स भी बताऊंगा। दोस्तों NUMERIC ऐसा एक UPS है जिसका परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है, ल्यूमिनियस भी है, बहुत सारा मार्केट में UPS कंपनी है, बट उससे सबसे बेटर परफॉर्मेंस देने वाला ये कंपनी है। मैं हम लोग इसको बहुत सेल करते हैं और इसका जो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है और इसका मतलब जो खराब प्रोडक्ट जो डिस्टर्ब होते हैं उसका चांस बहुत कम होता है और इसका जो पावर बैकअप है बहुत बढ़िया देते हैं और इसका कुछ स्पेशल कैरेक्टर भी है, मतलब स्पेशल कुछ फीचर्स है, ये भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और ये प्रोडक्ट आप लोग लेना चाहते हैं तो ज़रूर आपको कुरियर के थ्रू दिया जाएगा, किधर भी आप रहते हैं उधर भी आपको पहुंचा दिया जाएगा। सिर्फ आपको WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में है, उधर जाके हमारे साथ कॉन्टैक्ट करना है। बेस्ट प्राइस में आपको ये मिलेगा। तो चलिए इसका डिटेल्स जान लेते हैं, उसके बाद इसका UNBOXING करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। दोस्तों ये जो UPS है, ये UPS का जो कैबिनेट है, एक आ, जो फेयर फेयर रेडिएशन कैबिनेट है, मतलब इसके अंदर कोई भी फेयर मतलब कोई भी डायरेक्ट होके कोई भी फॉल्ट हो जाएगा तो इसका जो कैबिनेट है वो फायर से थोड़ा सा बचा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आते हैं ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर, मतलब इसमें ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेट करते हैं बहुत बढ़िया से। इसके बाद इसका जो बैटरी बैटरी का जो है सेटअप मोड रहते हैं, इसमें ऑटोमेटिक दे के रखें इनबिल्ट। इसके साथ ये जो UPS आप देख रहे हैं बहुत फास्ट चार्ज हो जाते हैं। इसके बाद चलिए इसका कुछ डिटेल्स मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। इस साइड में इसका पूरा डिटेल्स, ये जो UPS आप देख रहे हैं इसका पूरा डिटेल्स इस साइड में है, मैं लोगों को एक एक करके बता दे रहा हूँ। ये जो कैपेसिटी आ रहा है इसका इसका 600 VA तक कैपेसिटी है। इसका वाटेज जो है 360 वाटेज का ये कैपेसिटी देता है। इसका जो वेट है, वेट मैं आप लोग को बताऊंगा तो 4.23 kg का वेट है। इसके बाद ये आउटपुट लेता है 140 वोल्ट से 300 वोल्ट तक। इसके बाद इनपुट देता है थ्री टू हंड्रेड थर्टी वोल्ट तक इनपुट देता है। यही है कुछ बेसिक डिटेल्स, और भी इधर बेसिक डिटेल्स है, आप लोग इसको पढ़ सकते हैं। और वारंटी देखिए 2 इयर्स वारंटी देके रखे, बट शॉप के ऊपर कौन सा शॉप में आप ले रहे हैं उधर ये डिपेंड करता है जो आपको वारंटी कितना दिन तक ये प्रोवाइड करेगा, ठीक है दोस्तों। अभी मैं आप लोगों को इस साइड में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा तो इस साइड में इसका कुछ फीचर्स दे के रखे हैं जो किस तरफ से चलेगा और क्या क्या सपोर्ट करता है। देखिए इस कंप्यूटर को सपोर्ट करेगा, इसके बाद नेटवर्क डिवाइस जितना भी रहते हैं वो सपोर्ट करेगा, इसके बाद सीटी सीसीटीवी कैमरा को सपोर्ट करेगा, ठीक है दोस्तों। इसका बहुत बढ़िया एक फीचर्स मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए जब आप UPS में मोबाइल चार्ज करते हैं, सिर्फ ओनली मोबाइल चार्ज करते हैं, तब देखिए 15 मिनट से ज़्यादा नहीं चलेगा। इसलिए UPS थोड़ा सा लो वोल्टेज जब कंज्यूम कर रहा है, मतलब वोल्टेज थोड़ा सा नहीं जा रहा है, तब वो 15 मिनट तक चलता है, उसके बाद बंद हो जाता है। बट ये लो वोल्टेज भी सपोर्ट करता है, मतलब आपका मोबाइल आप चार्ज करेंगे ना तो 3 घंटा यानी 3 आवर्स तक आपको ये बैकअप देगा, एक मोबाइल आप चार्ज करेंगे, ठीक है। ये इसका स्पेशल कैरेक्टर है, ठीक है दोस्तों। अभी आ, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसको UNBOXING करके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो चलिए पैकेट ओपनिंग कर लेते हैं।
इसका सेल हमारे ये बहुत ज़्यादा है और सर्विस भी बहुत बढ़िया देने वाला है। तो इसको हटा लेते हैं। ये है हमारा UPS. देखिए थोड़ा सा मैं आपको फ़ोन दिखाना चाहता हूँ। ये है पावर, मतलब जब आप इसमें पावर है, सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी अपने कनेक्ट करके रखें, ऑन करके रखें, तब आपको ये लाइट जलता है। इसके बाद ये है जब आप चार्ज बैटरी यूज़ कर रहे हैं तब ये वाला लाइट जलता है। बस ये वाला जो है ये वार्निंग, आपको वार्निंग प्रोवाइड कर रहा है, बैटरी में चार्ज नहीं है तब आपको ये वार्निंग प्रोवाइड करता है। और इधर NUMERIC लिखा हुआ है और इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है digital six hundred X L, sorry E X, आप करिए ई एक्स। इसके बाद इस साइड में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा तो इनपुट आउटपुट जो देता है ये तीन आउटपुट देता है, ठीक है। फाइव सॉकेट है, फाइव पिन सॉकेट दे के रखे हैं। इसके बाद ये है केबल, आपका जो UPS है UPS को आ, अपना चार्ज करने के लिए ये वाला केबल दे के रखे हैं। तो चलिए एक बार UPS को कंप्यूटर में कनेक्ट मतलब पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट करते हैं। पावर सप्लाई ऑफ है, मैं एक बार कनेक्ट कर लेता हूँ इधर से। हाँ, जब आप पावर सप्लाई ऑन करेंगे इसके ऊपर एक रिले लगा हुआ रहते हैं, वो क्या करते हैं ऑटोमेटिक एक ठक करके आवाज़ हुआ, आपको पता चलेगा जो हाँ ये चार्ज हो रहा है अभी। और इधर मैं आप लोगों को बताऊंगा तो NUMERIC का लोगो दे के रखे हैं, देखिए लोगो दे के रखे हैं। और इसके बाद इसका कुछ डिटेल्स इस जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये डिटेल्स इसमें भी है, ठीक है। इसके बाद इसको ऑन करते हैं हम। देखिए इसमें पावर है अभी, मतलब मैं कान कान मतलब कंप्यूटर के मतलब इसके साथ कनेक्ट करके रखा हूँ, मतलब सप्लाई के साथ कनेक्ट कर रहा हूँ, ये इसलिए ये लाइट जल रहा है। जब मैं सप्लाई को ऑफ करूँगा तब ये बैटरी को यूज़ कर रहा है, ठीक है, तब ये बैटरी ऑन हो गया। बैटरी में जब चार्ज नहीं रहेगा ये वाला लाइट जलेगा, ठीक है।
और इसके साथ एक साउंड भी ये प्रोवाइड करता है, आ, हर पीस मतलब UPS में रहता है ये, ठीक है। मतलब सबसे बेटर क्वालिटी का एक UPS मैं आप लोग को बता सकता हूँ। ये वाला हमारे इधर बहुत चलता है और डिस्टर्ब बहुत कम करता है। और एक कंप्यूटर आप लोग चलाएंगे ना इसको, एक कंप्यूटर इसमें चलाएंगे तो एक कंप्यूटर अबाउट फोर्टी से फोर्टी फाइव मिनट तक ये चलता है। नॉर्मल सा कोई भी आप कंप्यूटर चलाएंगे तो फोर्टी से फोर्टी मिनट तक ये बैकअप दे देता है, बहुत ईजी से और बहुत आराम से। हम लोग इसको ट्राई करके भी चेक कर लिए। आप लोग इसको चाहते हैं तो हमारे साथ कुरियर के थ्रू मंगा सकते हैं। यही है कुछ एक UPS के बारे में। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। हमारा चैनल बहुत छोटा है, आप लोगों के पास रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए। नमस्ते।